मृत्यू दुनिया का सबसे बड़ा रहस्य है मृत्यू के बाद की दुनिया के बारे में तमाम बाते बताई जाती हैं, लेकिन कोई नहीं जानता की मौत के बाद क्या है स्वर्ग और नर्ग की दुनिया के बारे में किसी को कुछ नहीं मालूम लेकिन इस बारे में बहुत लोग बता पाते हैं कि मौत से ठीक पहले इंसान को कुछ ऐसे संकेत मिलते हैं जिनसे उन्हें आभास हो जाता है कि इस दुनिया में उनका वक्त पूरा हो चुका है आईए जानते हैं उन संकेतों के बारे मैंने क्रिसच में यह सामने आया है कि मरने से पहले इंसान के आगे कई तरह के विजन दिखाई देते हैं उसे परचाईयां दिखती हैं यह भी बताया गया है कि लोगों को मरने से पहले अपने कमरे को कोनों में अपने प्रियोजनों की परचाईयां दिखाई वा महसूस होती हैं। किसी किसी को अपने पिता दिखाई देते हैं। अपने आसपास परचायों का दिखना वा महसूस होना ऐसा मरने से कुछ घंटे पहले या कुछ दिन पहले होता है। ऐसा होने से उस शक्स को यह अंदाजा लग जाता है कि उसका इस दुनिया से जाने का समय आ गया है। हाला कि अकाल मृत्यू में मरने वाले लोगों के साथ ऐसा नहीं होता, क्यूंकि उनकी मौत अचानक आती है। हम सभी इस बात को अच्छी तरह जानते और समझते हैं कि जिसने इस दुनिया में कदम रखा है वहेक ना एक दिन इस दुनिया को अलविदा जरूर कहेगा। इंसानी जीवन कितना ही अस्थिर क्यूं ना हो इसकी सबसे बड़ी हकीकत है मौत, लेकिन फिर भी मृत्यू एक ऐसा शब्द है जिसे सुनकर शरीर में अजीब सी सिहरन महसूस होने लगती है। कोई कितना ही ताकतवर्या धनवान व्यक्ति क्यूं ना हो, मौत एक ऐसा भय है जो अच्छे अच्छों की नीम डुड़ा देता है। इसलिए होता है क्योंकि मृत्यू से कुछ समय पहले व्यक्ति की आँखे उपर की ओर मुड़ने लगती हैं, मृत्यू से कुछ समय पहले व्यक्ति को आसमान के चांद में दरार या फिर वो खंडित नजर आने लगता है। पूरा हो जाता है तो उसे अपने मृत्य परिजनों के साथ होने का एहसास होता है। मृत्यू से दो रिंग तीन दिन पहले व्यक्ति को किसी साय का अपने साथ होने जैसा एहसास होने लगता है। मृत्यू से कुछ समय पहले व्यक्ति के शरीर में से अजीड सी गंध आने लगती है जिसे मृत्यू गंध कहते हैं। जब व्यक्ति को आइने में अपना नहीं किसी और का चहरा नजर आने लगे तो समझ जाये उसका अंत समय बहुत निकट है। उसकी मृत 24 गंटे के भीतर हो सकती है। भगवान शिव ने भी मृत्यू के कुछ संकेत बताए हैं। जब व्यक्ति का शरीर पीला, सफेद या हलका लाल हो जाये तो समझ जाना चाहिए कि व्यक्ति की मौत 6 महीने के भीतर हो जाएगी। व्यक्ति उसे करीब 6 माह पहले व्यक्ति की नाक्त मूह, जीभादी पत्थर की तरह कड़े हो जाते हैं। व्यक्ति चांद, सूरज की रोशनी को देख पाने में अक्षम हो जाए या उसे हर जगह आग का ब्रह्म होने लगे तो वह व्यक्ति सिर्फ 6 माह का महमान है। व्यक्ति उसे पहले व्यक्ति के मसूडे और दातों में से पस निकलने लगती है। सितारों की भीव में एक ध्रुव तारा होता है, आमतार पर उसे आसानी से देखा जा सकता है लेकिन अगर व्यक्ति की मौत निकट हो तो उसे ध्रुव तारा दिखाई नहीं देता और उसके लिए आसमान एकदम लाल हो जाता है।